मार्केट मेंबर्स कल क्या ऊपर जा सकता है? देखो बहुत सारे न्यूज आ रही है, हम लोग वन बाय वन डिस्कस करेंगे, इंपॉर्टेंट कंपनी के रिजल्ट डिस्कस करेंगे, आप लोगों की क्वेरी डिस्कस करेंगे। लेकिन देखो मैंने आज दो वीडियो रखे, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे एक बार जाके जरूर चेकआउट कीजिएगा। क्या डोनाल्ड ट्रंप की जीत की वजह से मार्केट नया हाई मार सकता है निफ्टी, ये मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है। कुछ स्टॉक डिस्कस किए इंक्लूडिंग चाइना मार्केट, जो लोग चाइना मार्केट के पीछे थे, ठीक है, वो डिस्कस किया। और हाँ, वारी एनर्जीज का यहाँ पे आज भी मोमेंटम था और ऑर्डर मिला है इसको, वारी एनर्जीज को। हिंदुस्तान जिंक में स्ट्रेटेजी क्या रहेगी अगर किसी ने यहाँ पे सोचा है तो, ठीक है। Tejas network, I I F C A stock, ये सभी डिस्कस किया है। क्लियर। अब देखो यहाँ पे एक शॉर्ट एंड सिंपल चीज बताना चाहूंगा, थोड़ा फोकस कीजिएगा। आप, आप, आप वन वर्ड में ये समझिए कि मार्केट में आज की मोमेंटम तो डेफिनेटली पॉजिटिव थी, ठीक है, लेकिन एफआई की जो सेलिंग है वो क्लियर कट यही इशारा कर रही है कि मार्केट में कुछ भी हो जाए, ठीक है। पहले, पहले मार्केट ऐसा था कि कुछ भी पॉजिटिव न्यूज आई मार्केट भाग जाता था ऊपर, कोई भी नेगेटिव न्यूज आए तो भी रिएक्शन नहीं देता था। लेकिन अभी ऐसा है कि जितना भी पॉजिटिव न्यूज आ जाए मार्केट नेगेटिव रिएक्शन देता है। उसका रीजन है, देखो यहाँ पे डाउ जोन्स अगर आप देखोगे, डाउ जोन्स 1300 पॉइंट ऊपर है, intraday में डे हाई ब्रेक करता हुआ दिखाई दिया, आप यहाँ पे देख सकते हैं डे हाई। लेकिन अगर मैं गिफ्ट निफ्टी की बात करूं तो 144 पॉइंट्स नीचे है गिफ्ट निफ्टी, यानी कि कल मार्केट गैप डाउन ओपन हो सकता है, ठीक है। अब पूछे सर रीजन क्या है, कोई रीजन नहीं है, एफआई की सेलिंग ही रीजन है जिसकी वजह से, अ, गिफ्ट निफ्टी गैप डाउन बता रहा है। अगर एफआई की सेलिंग इतनी बड़ी नहीं होती, ठीक है, तो आज गिफ्ट निफ्टी आपको 100 पॉइंट ऊपर कल दिखाई देता। ओके, तो अब, अब देखो सिंपल वर्ड आ जाता है कि सर तो फिर करे क्या, मुझे समझ में नहीं आता, ठीक है, कि सर मार्केट का ट्रेंड पॉजिटिव है या नेगेटिव है, स्टॉक्स होल्ड करे ना करे, कुछ भी समझ में नहीं आता, ठीक है। तो, तो आपको क्या लगता है अब क्या हो सकता है? देखो मैं, मैं डेफिनेटली बताऊंगा। पहले अगर आप देखो मेरी एनालिसिस समझ में आती है तो वीडियो को लाइक करो, एटलीस्ट सपोर्ट करो यार। आप देखो लाइक करोगे तो वीडियो मेरा ट्रेंडिंग में आएगा, ठीक है, सर्च में ज्यादा आएगा। तो अगर आप जितने भी वीडियोस देखते हैं, आप हर बार कल परसों तरसों लाइक करते रहोगे तो एटलीस्ट वीडियो ज्यादा सर्च में आएगा, ज्यादा लोग देखेंगे, ठीक है। एटलीस्ट अगर मेरी स्ट्रेटेजी समझ में आती है, मेरी बात समझ में आती है तो ओके। चलिए पॉइंट पे आते हैं। तो देखो मैं, मैं सिंपल वर्ड में बोलूंगा, अगर आप, आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि मार्केट के साथ ट्रेंड क्या है, देखो मार्केट का ट्रेंड अगर, अगर आज की एफआई की सेलिंग नहीं होती ना, ठीक है, तो सीरियस नोट पे हाई चांसेस थे कि ये जो बॉटम था वो बन चुका है, ठीक है, बन चुका है, ठीक है, फर्स्ट बॉटम ही बन चुका है। मैंने आपको दो बॉटम बताए थे, एक बाईस आठ सौ का, एक तेईस आठ सौ का। निफ्टी ने तेईस आठ सौ का तो टेस्ट कर ही लिया था, ठीक है, तो चांसेस थे कि यहां से मोमेंटम कर सकता था। लेकिन जिस तरह से एफआई की सेलिंग है, जिस तरह से इतना स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है, ग्लोबल मार्केट में न्यूज है, स्टिल मोमेंटम नहीं करा, वो क्लियर कट साइन है कि मार्केट में वीकनेस है। कुछ भी करो मार्केट में वीकनेस है। तो हो सकता है, मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि कल के कल, लेकिन हो सकता है फ्यूचर में बाईस आठ सौ या तेईस पाँच सौ तक भी निफ्टी जाता हुआ आपको दिखाई दे। ठीक है, अब अब देखो, आप आप सभी लोग जानते हैं कि जब लास्ट टाइम इलेक्शंस आए थे इंडियन मार्केट में, तो इंडियन इलेक्शंस के बाद नया हाई मारा था, लेकिन बाद में तगड़ी प्रॉफिट बुकिंग की थी। तो आज भले डाउ जोन्स ऊपर जाए, फ्यूचर में वो प्रॉफिट बुकिंग करेगा, ठीक है। देखो साइकिल होती है, आज ऊपर जाएगा तो कल नीचे जाएगा, और आज नीचे जा रहा है तो कल ऊपर जाएगा, साइकिल होती है डेफिनेटली, ठीक है। हर स्टॉक, हर निफ्टी की साइकिल होती है। तो आप अभी के लिए ये समझो कि शॉर्ट शॉर्ट टर्म के लिए या मिड टर्म के लिए ट्रेंड शायद नेगेटिव है, जब तक कि निफ्टी पच्चीस हजार को क्रॉस ना कर दे, ठीक है। ये बात आप ध्यान में रख सकते हैं। एंड अभी के लिए अगर बात करनी चाहिए कल की, तो कल का ट्रेंड आप ये सिंपल वर्ड में ये समझो कि अगर stable to gap up open होता है तो ट्रेंड कंटिन्यू करेगा, तो निफ्टी चौबीस छह सौ तक जा सकता है, जो अगला रेजिस्टेंस है चौबीस छह सौ, चौबीस छह सौ अस्सी तक जा सकता है, जो यहाँ पे मेरा कर्सर दिखाई दे रहा है। एंड अगर निफ्टी गैप डाउन ओपन हुआ तो, तो या तो फॉल कर लेगा या पॉज कैंडल बनाएगा, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे कि Nifty gap down gift Nifty है उतना ही बता रहा है। समटाइम क्या होता है कि गिफ्ट निफ्टी बता रहा है लेकिन निफ्टी गैप डाउन ओपन नहीं होता, ठीक है, लेकिन उसके बाद फॉल कर जाता है, ठीक है। तो देखेंगे क्या होता है, अगर गैप डाउन ओपन होता है तो हो सकता है कि निफ्टी रिकवर भी कर जाए, ठीक है। कल निफ्टी की एक्सपायरी भी है, तो हम लोग प्रॉपर देखेंगे शॉर्ट एंड सिंपल में कल का मार्केट का ट्रेंड, ठीक है। मॉर्निंग में अगर आप, आप देखो सिंपल वर्ड में बोलूंगा, अगर, अगर गिफ्ट निफ्टी मॉर्निंग नौ बजे भी नेगेटिव रहता है, seventy points, eighty points, ninety point, और निफ्टी गैप अप ओपन होता है या स्टेबल ओपन होता है तो फॉल करेगा निफ्टी, ठीक है, गिफ्ट निफ्टी के आसपास जाने की कोशिश करेगा, ठीक है। लेकिन अगर, अगर गिफ्ट निफ्टी के साथ साथ गैप डाउन ओपन हो जाते निफ्टी, यानी कि गिफ्ट निफ्टी सेवेंटी पॉइंट्स हो जस्ट एग्जांपल, और निफ्टी भी सेवेंटी पॉइंट्स डाउन हो, तो हो सकता है एक पुल बैक आए, हो सकता है एक रिकवरी आए, ठीक है। तो हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे। बैंक निफ्टी तो काफी स्ट्रांग है, तो शायद बैंक निफ्टी ना गिरे और बैंक निफ्टी सपोर्ट करने की कोशिश करे निफ्टी को। तो फॉर मी निफ्टी शायद ऊपर जा सकता है और डाउ जोन्स या नेस्डेक जो IT stocks है वो खींच के लेके जा सकते हैं। तो मैं इतना, मैं थोड़ा कल वेट एंड वॉच करूंगा, आ, कल की क्लोजिंग शायद मायने कर सकती है निफ्टी के लिए, ठीक है। तो कल की क्लोजिंग मैं देखूंगा एक बार के लिए। ओके, अगर आप बात करें तो टेस्ला का स्टॉक 14% जंप होता हुआ दिखाई दिया, डाउ जोन्स 1300 पॉइंट ऊपर है, लेकिन गिफ्ट निफ्टी गैप डाउन है, जो मैंने आपको बता दिया कि एफआई की तगड़ी सेलिंग है और एफआई की सेलिंग डेफिनेटली नेगेटिव ट्रिगर करी है। ओके, अब देखो रिजल्ट डिस्कस कर लेते हैं कुछ वन शॉट में। अगर कोई पूछे कि सर रिजल्ट कैसे आ रहे हैं, देखो मुझे गुजरात गैस के रिजल्ट सीरियस नोट पे पसंद आए, ठीक है। ये भले नंबर आपको लगता है कि ग्रोथ नहीं है, लेकिन ज्यादा डीप भी नहीं है। ये मुझे क्लियर बोल रहा है कि स्टॉक शायद बॉटम आउट हो चुका है, ठीक है। आ, मैं यहाँ पे एक बार सेट कर देता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं तो स्टॉक शायद एक बॉटम आउट हो चुका है। तो मैं एक बार देखूंगा, वेट एंड वॉच करूंगा कि कल की मोमेंटम कैसी रहती है। स्टॉक का I think so result positive है, ज्यादा डिप नहीं है, प्रॉफिट ग्रोथ है अभी भी, तो हो सकता है यहाँ से एक रिकवरी करने की कोशिश करे, लेकिन टाइम ले सकता है। देखो जब तक फ्यूचर ग्रोथ ना हो तब तक कोई बड़ा प्लेयर स्टॉक में हाथ नहीं डालता, ये बात आपको ध्यान में रखनी है।
ओके, फ्यूचर ग्रोथ से याद आया शक्ति पंप्स। देखो शक्ति पंप्स को यहाँ पे ऑर्डर मिलता हुआ दिखाई दिया है अराउंड 1.16 बिलियन का, जो जो स्ट्रांगली स्ट्रांगली पॉजिटिव है। और ये बंदा एक टाइम में हम लोगों ने फर्स्ट टाइम डिस्कस किया था 1700 पे, आज ये 4500 पे है और इसका मोमेंटम काफी स्ट्रांग है, ऑर्डर्स की न्यूज पॉजिटिव है, स्टॉक फॉल फॉलिंग मार्केट में भी फॉल नहीं किया था। और अगर आप देखोगे तो प्रॉफिट भी काफी तगड़ा आ रहा है कंपनी का, ठीक है। पहले पहले का कंपेयर में प्रॉफिट अब 6 करोड़ का प्रॉफिट अब यहाँ पे 100 करोड़ का प्रॉफिट हो चुका है और 1 बिलियन डॉलर का जो ऑर्डर है वो काफी तगड़ा है, तो हो सकता है कल सर्किट मारे स्टॉक, ठीक है। तो शक्ति पंप्स के लिए आप रडार पे रखना चाहते रख सकते हैं स्टॉक, लेकिन हाँ थोड़ा ओवर वैल्यूड हो चुका है, देखते हैं यहाँ पे स्टिल एक एक छोटा सा सपोर्ट रख सकते हैं आप, छोटा सा सपोर्ट यानी कि आ, आप आप या तो 4200 का या 4000 का फाइनल सपोर्ट रख सकते हैं। अगर वो टूटा तो तकलीफ आ सकती है, तब तक अगर नहीं टूटे तो फिर जाना है जहां तक जा रहे हैं जाने दो स्टॉक को, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखिएगा स्टॉक के अंदर। चलिए अब देखो रिलायंस पावर में बहुत तगड़ी न्यूज है कि अगर किसी के पास रिलायंस पावर है उनके लिए न्यूज पॉजिटिव के कंपनी ने डेट को रिड्यूस किया, फोर फोर एटी फाइव करोड़ का डेट को आ, काफी हद तक रिड्यूस किया है और ये लोग फोकस करने की कोशिश कर रहे हैं कि जीरो डेट कंपनी बन जाए, जो काफी काफी स्ट्रांग पॉजिटिव है। तो ये बंदा हो सकता है कि कल सर्किट मारे, लेकिन देखो सर्किट मारना इसका मीनिंग नहीं है कि आपको स्टॉक में कूद पड़ो स्टॉक में, ठीक है, स्टॉक में एंट्री कर लो, बल्क में ले लो वगैरह वगैरह, ऐसी ऐसी हरकतों करोगे फंसोगे यार, ठीक है। मैं मैं नहीं चाहता आप ऐसी हरकतें करें, ठीक है। कभी कभी क्या होता है कि बड़े प्लेयर्स स्टॉक को ट्रैक करते हैं। देखो मैं मैं आपकी जगह होता हूँ, मैं क्या करता हूँ पता है, अगर ऐसी न्यूज आती है कि लाइफ चेंजिंग होती है, लाइक वारी रिन्यूएबल्स के अंदर जो रिजल्ट आए थे वारी रिन्यूएबल्स के, मैंने आपको बताया था ना कि बहुत तगड़े रिजल्ट है, स्टॉक सर्किट में ही जाएगा, ठीक है। आप देखोगे सर्किट ओपन ही नहीं हुई, लेकिन अगर प्री ऑर्डर में किसी ने रखा होता तो शायद सर्किट आप एंट्री हो सकती थी, ठीक है। तो पॉइंट क्या आ जाता है, मेरा पॉइंट ये है कि देखो मैं भी न्यूज को देख के कभी-कभी एंट्री करता हूं, लेकिन मैं बल्क में नहीं करता, क्योंकि मैं काफी बार जला हूं, काफी बार मेरे हाथ भी जले हैं कि न्यूज को देख के मैंने एंट्री की गैप अप में और स्टॉक में फंस गया, ठीक है। तो मैं बल्क में नहीं एंट्री करता, और जो पांच परसेंट सर्किट वाला स्टॉक है उसमें ट्राई करने की कोशिश तो करता हूं एटलीस्ट कि ताकि उसमें हाथ बढ़े ना जले, थोड़े जलते हैं, एक परसेंट दो परसेंट, ठीक है। लेकिन अगर आपको करना है क्वांटिटी कम ही रखना है, प्री ऑर्डर में अगर रखना चाहते हैं रख सकते हैं, हालांकि रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन हो सकता है कल सर्किट में जाता हुआ आपको दिखाई दे स्टॉक। मेरी बात I am sure आपको समझ में आ रही है, ठीक है। ज्यादा अगर करना है तो मैं तो स्विंग ट्रेड ही करता हूँ, एक, एक दिन के लिए पांच परसेंट लेके निकल जाता हूँ, मैं ज्यादा रिस्क नहीं लेता और मिड क्वांटिटी रखता हूँ मैं, तो मेरा स्टाइल ऐसा है, ठीक है। मार्केट में बहुत सारे स्टॉक है, तीन हजार चार हजार प्लस स्टॉक है, हर एक में कुछ ना कुछ न्यूज आती है, तो हर एक में प्रॉफिट लेके निकल जाता हूँ, ठीक है। सिंपल बात है। मैं बहुत सारे स्टॉक में प्रॉफिट लेके निकला हूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैंने यस्टरडे ओरियाना पावर लिया था, ठीक है। आज आज देखोगे स्टॉक यहाँ पे पांच परसेंट ऊपर हुआ, दस परसेंट का प्रॉफिट हुआ मुझे। एलपेक सोलर मैंने लिया था एसएमई स्टॉक का, ठीक है। अगर एलपेक सोलर की बात करें जाए यहाँ पे, यहाँ पे मुझे प्रॉफिट हुआ था पांच परसेंट का, ठीक है। यहाँ पे मुझे पाँच छह हजार रुपये आराम से मिल गए। उसके अलावा मैंने कुछ और भी दो तीन स्टॉक्स लिए थे जो काफी अच्छी प्रॉफिट करते हुए दिखाई दे, तो शॉर्ट एंड सिंपल में मुझे स्टॉक्स मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये बात है ध्यान में रखनी चाहिए।
आधार हाउसिंग की बात करने जाए numbers I think so positive है, ज्यादा पॉजिटिव मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि बहुत सारी फाइनेंस कंपनी के अच्छे नंबर आए, आई थिंक इससे ज्यादा ग्रोथ है, तो हो सकता है कि शायद ये बड़ा मूव ना करे, देखना पड़ेगा एक बार के लिए, ठीक है। स्टॉक प्योर साइडवेज हो चुका है, अब जहां तक मोमेंटम थी स्टॉक की हो चुकी है, तो थोड़ा कॉशियस रहना। स्टॉक में ज्यादातर I think so, मैं मैं हंड्रेड परसेंट नहीं बोलूंगा, कोई मुझे टारगेट मत करना, ठीक है, लेकिन I think so stock की शायद मोमेंटम खत्म हो चुकी है क्योंकि सेलिंग प्रेशर मुझे ज्यादा दिखाई दे रहा है एज कंपेयर टू बाइंग, ठीक है। तो, तो थोड़ा कॉशियस रहेगा स्टॉक के अंदर। और वैसे भी फाइनेंस स्टॉक्स में मैंने आपको पहले भी बताया कि फाइनेंस में सेक्टर लीडर ही लेना चाहिए, कोई, कोई और लोग है तो फंसने के चांसेस हाई है। चलिए, तो ज्यादातर तो पॉइंट्स कवर हो चुके हैं। फटाफट आप लोगों की मैं क्वेरीज कवर करना चाहूंगा। एंजॉय the cars, उनका क्वेश्चन था वारी एनर्जीज में फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। आ, देखो मैंने आपको आंसर तो वीडियो में कर दिया, आपने एक बार वीडियो देखना पड़ेगा। और वैसे भी देखो स्टॉक के पीछे पीछे जाना बेवकूफ़ी है, ठीक है, मैं कभी-कभी लॉस होता है तो मैं ब्रेकआउट का बोलूंगा आपको, या ब्रेकआउट का ये सपोर्ट का आपका स्ट्रेटेजी बताऊंगा, बाकी तो कहना मुश्किल है। सर हरी सर का क्वेश्चन था कि केपीआई ग्रीन के उसको क्या हुआ, रिजल्ट तो अच्छे थे, बाद में फॉल किया, एफआई की होल्डिंग इंक्रीज हुई है, स्टॉक फिर भी डाउन है। एज अ डिस्क्लेमर, मेरे पास तो है ये stock KPI green, live market में रिजल्ट आए थे और सीरियस नोट पे मुझे रिजल्ट तो पसंद आए थे, इतने भी बेकार नहीं थे कि स्टॉक ऊपर के लेवल से फॉल करे। आप देखोगे सेवेंटी करोड़ का प्रॉफिट है, ठीक है, एंड लास्ट ईयर के अंदर पैंतीस करोड़ का profit which is double profit, ठीक है, और क्वार्टर टू क्वार्टर भी काफी तगड़ा ग्रोथ है, सेल्स में भी इंक्रीमेंट है, मार्जिन भी ईयर टू ईयर तो डेफिनेटली इंक्रीज हुए हैं। तो for me result is strong positive, definitely strong positive है, और इतना तगड़ा ग्रोथ तो बहुत कम स्टॉक्स में मिलता है। तो आई I think so कि स्टॉक मोमेंटम की वजह से कि शायद स्टॉक थक चुका है या बड़े प्लेयर्स थक चुके हैं, ऐसा हो सकता है, ठीक है। कभी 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 होता है, ऐसा नहीं कि हर स्टॉक में होता है, कभी कभी होता है, ठीक है। तो मैं मुझे लगता है कि मोमेंटम होगी। कभी क्या होता है पता है कि ये स्टॉक में रिजल्ट के टाइम भी इंस्टेंट मूव नहीं आती, लेकिन रिजल्ट के छह सात दिन के बाद सडनली मूव आ जाती है, ठीक है, होता है कभी कभी, ठीक है। ये ये शायद पुराने मार्केट के खिलाड़ी को पता होगा। तो हम लोग वेट एंड वॉच कर सकते हैं, स्टॉक की मोमेंटम हम लोग देख सकते हैं कि क्या ये स्टॉक एट सेवन फिफ्टी को ब्रेक करेगा, आ, आ, कुछ नेगेटिव है तो ठीक है, अगर नहीं करेगा तो फिर यहां से क्या ब्रेकआउट करेगा, ठीक है, तो देखेंगे एक बार के लिए। लेकिन फॉर मी रिजल्ट तो बहुत तगड़े पॉजिटिव है। इंडिगो की सिम खान की क्वेश्चन है कि इंडिगो की मोमेंटम कैसी हो सकती है आने वाले दो तीन दिन में। IndiGo aviation I think so आपकी बात है। ओके सी मैं मैं सिंपल वर्ड में बोलूंगा, I think so एक दो दिन की जो मोमेंटम है या दो तीन दिन की स्लाइटली पॉजिटिव है, साइडवेज टू पॉजिटिव है, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये तीन हज़ार नौ सौ का सपोर्ट है जो शायद ब्रेक ना हो, यानी कि अगर यहाँ पे किसी ने पुट ऑप्शन को शॉर्ट किया तो शायद एक बेनिफिट हो सकता है, एंड चांसेस है कि यहाँ से चार हज़ार, चार हज़ार दो सौ तक जाए, चार हज़ार सौ तक जाए मैक्सिमम। सो छोटी मोमेंटम मुझे लगता है रह सकती, कोई कोई बड़ी एक्सपेक्टेड तो नहीं है। हालांकि भगवान तो हूँ नहीं मैं, लेकिन मुझे चार्ट को देख के ऐसा लग रहा है कि छोटी मोमेंटम हो सकती है स्टॉक के अंदर।
ठीक है। तो इंडिगो मैंने आपको बता दिया सिम खान सर जी, ठीक है, वारी 450 जाएगा तो अच्छी बात है। जब देखो एनआईटी का यहाँ पे क्वेश्चन है सर एनआईटी को कवर कर दिया, आज आज स्टॉक 10% या 20% की सर्किट था, यस 20% की सर्किट। मुझे मुझे काफी लोगों ने बोला था कि सर इसको बीटीएसटी करें, जो मेरे इन्वेस्टर्स कम्युनिटी थे, ठीक है। तो मैं मैं सिंपल वर्ड में उनको आंसर किया था कि देखो कभी-कभी क्या होता है कि लास्ट मोमेंट में जो स्टॉक 20% की सर्किट लगाता है ना, वो वो नेक्स्ट डे को गैप डाउन ओपन होता है आधा एक परसेंट, ठीक है, और बाद में कंटिन्यूसली फॉल कर जाता है, ठीक है, कंटिन्यूसली फॉल कर जाता है। हम लोगों ने ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स देखे हैं। आ, मेरे पास अभी एग्जांपल नहीं है, लेकिन I think so एक था S B F C I think था, if I am not wrong. आप देखोगे यहाँ पे 20% की सर्किट था, नेक्स्ट डे को गैप डाउन स्लाइटली ओपन हुआ एंड then fall कर गया, ठीक है। मैं मैं इसमें स्टक हुआ था, तो मैंने एक डेढ़ परसेंट का फॉल देखा और मैं एग्जिट कर गया। तो होता क्या है कि कोई स्टॉक, कोई देखो मान लो मैं मैं बीटीएसटी करूं और आपको स्ट्रेटेजी बताऊं कि हाँ ऐसे स्टॉक में बीटीएसटी हो सकता है, जस्ट एग्जांपल, ठीक है। लेकिन आप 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 स्टॉक में गैप डाउन देखो नेक्स्ट डे को और आप एग्जिट ना करो तो हो सकता है स्टॉक ज्यादा क्रैश हो जाए, ज्यादा बड़े फॉल हो, ठीक है। आप आप सिंपल वर्ड में ये समझो कि जनरली मैं बात करूं नॉन एसएमई की, यानी कि मिड कैप, स्मॉल कैप वगैरह वगैरह, ठीक है, नॉन एसएमई स्टॉक्स। तो जो मिड कैप या स्मॉल कैप के स्टॉक होते हैं 20% के सर्किट मारते हैं, उसके पप्पा को भी नेक्स्ट डे को गैप अप ओपन होना चाहिए। अगर नहीं होता यानी कि स्टॉक में कुछ गड़बड़ है, स्टॉक शायद और फॉल कर सकता है। तो आप ये समझो कि नेक्स्ट डे को फिर अगर गैप डाउन ओपन हो तो आप फंस सकते हैं, ठीक है। ये मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा था, बता रहा था कि अगर आप कोई बीटीएसटी ले तो। बाकी अगर बात करें जब पोजिशनली की, तो पोजिशनली में बंदे में दम तो है, ठीक है। बंदे आ, हो सकता है यहाँ पे एक सपोर्ट लेने की कोशिश कराए, यहाँ से एक मोमेंटम करता हुआ आपको स्टॉक दिखाई दे, एनआईटी का स्टॉक, ठीक है। अगर फॉल नहीं करे तो चांसेस तो है कि शायद बंदे में यहाँ से एक मोमेंटम आए, रिजल्ट के सात दिन का हाई तो ब्रेक कर चुका है, ठीक है, और शायद यहाँ से मोमेंटम करे, लेकिन थोड़ा वॉलेटाइल स्टॉक है तो कॉशियस रहना, ठीक है। वॉलेटिलिटी बहुत है, आप हो सकते हैं पाँच छः दिन मोमेंटम करें और एक दिन सडनली बीस परसेंट मोमेंटम करें, तो ये वॉलेटिलिटी आपको दिखाई दे सकती है। तो ऐसा वॉलेटाइल चाहिए तो ठीक है, नहीं चाहिए तो भाई रिस्की है, कॉशियस रहना, ठीक है। बाकी बंदे में दम तो है। केपी ग्रीन इंजीनियरिंग, अब देखो दिव्या आ, सर का, यादव सर का क्वेश्चन था, देखो इसके रिजल्ट आए थे, I think result पे ये मोमेंटम कर रहा है, ठीक है। आ, मैं हमेशा आपको यही बोलता हूँ कि स्टॉक का अगर आ, ये तो एसएमई स्टॉक है, ठीक है, स्टॉक थोड़ा दस परसेंट फॉल करता हुआ दिखाई दिया, I think so result आए कि नहीं एक बार देख लेते हैं। केपी इंजीनियरिंग के रिजल्ट आए और रिजल्ट के बाद ही फॉल करता हुआ दिखाई दिया, तो देखो स्टॉक ऑलरेडी काफी भाग चुका था, इसकी वजह से शायद हो सकता है। बहुत सारे आप बोल सकते हैं कि एसएमई स्टॉक है ना, वो रिजल्ट से पहले लाइफ हाई मारते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सेल्सर गैजेट, लेकिन अच्छे रिजल्ट आने के बाद भी स्टॉक क्रैश होते हैं, तो होता है कभी कभी, लेकिन बंदे में दम है जरूर। ये केपी इंजीनियरिंग में बंदे में बहुत दम है, अच्छे रिजल्ट पेश किए कंपनी ने, ठीक है, तो वेट एंड वॉच हो सकता है, ठीक है। एंड uh, उसके बाद केपी ग्रीन, केपी एनर्जी की क्वेश्चन था, ठीक है, के डॉट पी एनर्जी का क्वेश्चन था।
इसके भी मैंने रिजल्ट देखे, रिजल्ट तो पॉजिटिव साइड पे, लेकिन ये स्टॉक भी स्ट्रेच हो चुका है, थोड़ा ज्यादा ऊपर जा चुका है। अगर आप इसके रिजल्ट देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे रिजल्ट देख सकते हैं। आठ करोड़ का प्रॉफिट बढ़ के बाईस करोड़ का हो चुका है। के डॉट पी एनर्जी और सेल्स बहुत तगड़ी ग्रो हुई है, मार्जिन काफी तगड़े इंप्रूव है। तो हाँ, आप इसको रडार पे रख सकते हैं। जो स्टॉक कहाँ पे गया, जस्ट अ सेकेंड है कि ये, अच्छा यही स्टॉक है, ओके सॉरी। तो अब रडार पे रख सकते हैं, शॉर्ट टर्म के में सस्टेन करेगा कि नहीं, डे हाई पे जा रहा है कि नहीं, क्या डे हाई पे दो तीन बजे सस्टेन कर रहा है, अगर है तो फिर आप स्ट्रेटजी बना सकते हैं स्टॉक में आगे की, short term, mid term, long term की, ठीक है। लेकिन अगर, अगर नहीं मोमेंटम करे तो हो सकता है स्टॉक में बड़े प्लेयर्स इंटरेस्टेड नहीं है, स्टॉक टॉप आउट हो चुका है, या फिर फ्यूचर रिजल्ट वीक आ सकते हैं, ये सभी चीज हो सकती है। तो वेट एंड वॉच किया जा सकता है, मैं सिंपल वर्ड में ये बोलूंगा। ओके चलिए, आई आई होप ये सभी क्लियर है। काफी मैं थक चुका हूं तो कि थोड़ा सा वीडियोस में काफी चीजें एक्सप्लेन करनी पड़ती है तो ओके। तो केपी एनर्जी और वेबसोल का मैं बता देता हूं। देखो on a serious note Websol के रिजल्ट अच्छे आए थे, लेकिन ये थोड़ा वर्टिकल मोमेंटम किया है और I think so एक बार डीप आए तो सोचा जा सकता है वेबसोल को, ठीक है। वैसे काफी ओवरबॉट स्टॉक है, लेकिन कंपनी टर्न अराउंड हो रही है तो शायद यहाँ से और मोमेंटम भी करे। लेकिन आप, आप वन शॉट में ये समझो कि फंडामेंटल स्ट्रांग है लेकिन टेक्निकल ओवरबॉट है, तो एक डीप आए उसके बाद सोच सकते हैं इसको, ठीक है। और मैं, मैं देखो आपकी जगह मैं होता तो इसको लॉन्ग टर्म के लिए नहीं लेता, क्यों पता है, लॉन्ग टर्म का जो बारी थी स्टॉक में हो चुकी है, एक सौ बीस का स्टॉक पंद्रह सौ हो चुका है, तो I think so कि लॉन्ग टर्म नहीं, उसकी जगह मिड टर्म सोचना चाहिए, आपका, आपका माइंडसेट चेंज करना चाहिए। लॉन्ग टर्म वही स्टॉक लो जो स्टॉक बॉटम पे है या रैली स्टार्ट की है, लॉन्ग टर्म उसको नहीं देखना चाहिए जो टॉप आउट पे है, यानी कि यहां से मान लो बीस परसेंट मोमेंटम करे, ठीक है, तो आप शॉर्ट टर्म प्रॉफिट लेके निकल सकते हैं। लेकिन अगर मान लो बीस परसेंट मोमेंटम करने के बाद पचास परसेंट क्रैश कर गया तो क्या करोगे? तो, तो स्ट्रेटजी आपकी चेंज होनी चाहिए, ठीक है। स्टॉक अभी भी अच्छा है नो डाउट, लेकिन टेक्निकल थोड़ा ओवरबॉट है तो हो सकता है कि डीप आए उसके बाद मोमेंटम करे। Okay, and last not the least Castrol, Castrol cover कर लेते हैं। देखो रिजल्ट के बाद थोड़ा मोमेंटम किया है तो मुझे लगता है ये बॉटम आउट हुआ है, ऐसा लग रहा है। टेक्निकल चार्ट पे दो सौ का सपोर्ट लिया है स्टॉक ने, जो अच्छी बात है। हो सकता है यहाँ से एक मोमेंटम करे टू फोर्टी तक जाए पोजिशनली, ठीक है। तो स्लो है तो टाइम लेके जा सकते हैं, लेकिन हाँ बंदे में I think support तो लिया है तो अच्छी बात है, ठीक है। हाँ, कम, देखो कम, मैं लॉन्ग टर्म इसको फोकस नहीं करूंगा, लेकिन हाँ शायद शॉर्ट टर्म में थोड़ा रिकवर करे स्टॉक। चलिए I hope video पसंद है, समझ में आया, कोई डाउट है तो कमेंट कीजिएगा, दूसरे वीडियोस देखिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर इन्वेस्टर्स कम्युनिटी को ज्वाइन करना है, अकाउंट ओपन कर सकते हैं हमारी लिंक से और ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।